सभी लोगों को तहे दिल से नमस्कार करते हैं और स्वागत करते हैं फिर से एक और न्यू ब्लॉग्स में। कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। दोस्तों आज का इस वीडियो में आप सभी लोग के बीच में मैं शेयर करने वाला हूं कि दोस्तों अगर आप पॉजिटिव रहना चाहते हैं, लाइफ को बहुत ही अच्छा, आसान और टेंशन मुक्त होना चाहते हैं, रहना चाहते हैं, तो इस बात को फॉलो करना बहुत ही ज़रूरी है कि दोस्तों कभी भी खाली नहीं बैठना है। जब भी आप खाली बैठते हैं तो आपके माइंड में हमेशा नकारात्मक बातें ही आता रहता है, जिसकी वजह से आप टेंशन में, डिप्रेशन में आ सकते हैं। और जब टेंशन में आएंगे तो आपको जो भी काम करने वाला है, जो भी काम आपका होने वाला है, वो काम सही से नहीं होगा, क्योंकि आप टेंशन में रहेंगे, ज़्यादा डिप्रेशन में रहेंगे। इसलिए दोस्तों कभी खाली मत बैठे, हमेशा काम में लगे रहे। आप जो भी काम करते हैं उसमें लगे रहे। अगर आपको काम में मन नहीं लगता है तो आप जो भी काम करते हैं उस कामों से आप प्रेम कर सकते हैं, प्यार कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों कोई भी काम छोटा और बड़ा नहीं होता है। जिस तरह से दोस्तों आप अपने वाइफ से, अपने बच्चों से प्रेम करते हैं, प्यार करते हैं, उसी तरह से जिस दिन आप अपने कामों से प्रेम करने लगे, प्यार करने लगे, तो आपका काम और बेहतर होने लगेगा और आगे बढ़ने लगेगा। क्योंकि दोस्तों आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूँ कि जिस काम से प्रेम करना स्टार्ट कर दिए, प्रेम करने का मतलब है, प्यार करने का मतलब है दोस्तों कि उस तरफ पूरी तरह फोकस होना और उस काम पर, उस चीज़ पर पूरी तरह से ध्यान देना। एक बार आप अपने बच्चे को ही एग्जाम्पल लेकर के देख लीजिए। अपने बच्चे को जब आप ध्यान देते हैं, उस पर फोकस होते हैं, तो आप उसको अच्छे से ख्याल रख पाते हैं। जैसे कि खाना खाया या नहीं, टाइम पे खाया कि नहीं, किसके साथ संगत है, पढ़ाई अच्छा से कर रहा है या नहीं, स्कूल अच्छा से जा रहा है या नहीं, क्या बोल रहा है, उस सब पर ध्यान देते हैं, जिसकी वजह से आपका बच्चा बेहतर होते जाता है और आपका बच्चा सबसे बेस्ट अच्छा लड़का हो जाता है, बन जाता है, क्योंकि आप उस पर अच्छे से ध्यान दिए हैं। वहीं पर अगर आप ध्यान देना बंद कर देते हैं तो आपका बच्चा अच्छे से स्नान नहीं करेगा, मतलब साफ सफाई का ध्यान नहीं रखेगा, खाना टाइम पे नहीं खाएगा, जिसकी वजह से बीमारी आ जाएगा और जिसको आपको झेलना पड़ जाएगा, मुसीबत में या टेंशन में आप आ जाएंगे। उसी तरह दोस्तों अगर आप अपने कामों पर जब ध्यान देते हैं, आपका काम कोई भी हो, तो आप इस तरह से सोचने लगते हैं कि ये काम जो हम कर रहे हैं इसको और बेहतर कैसे कर सकते हैं, क्या कमी है, अपने काम को थोड़ा सा नज़र डालते हैं, क्या कमी है, उसको कैसे बेहतर किया जा सकता है, क्या ऐड करेंगे कि और बेहतर होगा। इस तरह से आप अपने काम पर जब ध्यान देना स्टार्ट करेंगे तो और बेहतर होता चला जाएगा। आप अगर नौकरी भी कहीं कर रहे हैं तो नौकरी में भी आप जब फोकस रहेंगे तो अच्छे से काम कर पाएंगे, जिसकी वजह से आपका मालिक पूरी तरह से खुश रहेगा। और जब मालिक खुश रहेगा, खुश रखने की कोशिश करेंगे, खुश रहेगा तो आपका तनख्वाह जो महीना मिलता है वो भी बढ़ जाएगा, क्योंकि आपने जो भी काम कर रहा है, जो भी चीज़ का नौकरी कर रहा है, उस पर पूरी तरह से पूरे दिल से काम कर रहे हैं, पूरा प्रेम कर रहे हैं उस काम से, इसलिए आपका तनख्वाह भी बढ़ जाएगा। तो इसलिए दोस्तों आप जो भी काम करते हैं, छोटा हो या बड़ा, नौकरी करते हो या व्यवसाय करते हो या धंधा करते हो, उस काम से पूरी तरह से प्रेम करो और दिल से काम करो। इस तरह से प्रेम करो जिस तरह से अपने बच्चों से, अपने वाइफ से करते हो। फिर देखो कि वो बेहतर होता है कि नहीं। और नौकरी कर रहे हैं तो वहाँ पे अच्छा इम्प्रूवमेंट होता है कि नहीं। और बात रहा खाली बैठने का, तो खाली बैठिए ही मत। काम है तो काम कीजिए, नहीं काम है तो काम ढूंढ लीजिए। उस समय को बिजी रखने के लिए काम और ढूंढ लीजिए और काम और फैला लीजिए, ताकि आपको छुट्टी ही नहीं मिले, आपका खाली बैठने का समय ही नहीं मिले, ताकि आपके मन में नकारात्मक बातें आए ही नहीं। क्योंकि आप जब भी खाली रहते हैं तो नकारात्मक बातें ही खाली आता रहता है, जिसकी वजह से आप और निगेटिव हो जाएंगे और आपके माइंड में खाली निगेटिव बात ही आने लगेगा। और जब निगेटिव बात मन में आने लगेगा तो आपका सारा बिजनेस या धंधा जो भी कर रहे हैं उसमें आप चौपट होते चले जाएंगे और धीरे धीरे आप नीचे चले जाएंगे। इसलिए आपको जो है ना लाइफ को अच्छा बनाने के लिए, बेहतर बनाने के लिए, खुशहाली ज़िंदगी जीने के लिए पॉजिटिव रहना बहुत ही ज़रूरी है। तो आप इस तरह से पॉजिटिव रह सकते हैं और बेहतर बन सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट कीजिए, अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए और अच्छा लगे तो शेयर करना मत भूलिए, क्योंकि औरों को अच्छा लगे और जानकारी कुछ मिल सके। तो दोस्तों आपको इस वीडियो से क्या जानकारी मिला ये भी कमेंट करना नहीं भूलिएगा। और एक और बात दोस्तों आप लोगों को मैं शेयर करना चाहता हूँ। बात यह है कि दोस्तों हमारा जो है ना ऑफलाइन में कोई भी फ्रेंड्स दोस्त नहीं है, इसलिए मेरे अंदर जो भी बात है, जो भी जानकारी है, वो मैं आप लोगों के बीच में ब्लॉग वीडियो के माध्यम से शेयर करता रहता हूँ। तो आप लोगों को अच्छा लगता है या नहीं। और एक और बात दोस्तों, आप लोग हमें क्यों देख रहे हैं, मुझे क्यों देख रहे हैं, हमारे चैनल को क्यों सब्सक्राइब कर रहे हैं, कारण तो मैं जानता हूँ, मैं क्यों यूट्यूब पर आया हूँ ये भी जानता हूँ, लेकिन कभी-कभी मुझे कन्फ्यूजन होते रहता है कि ये सब हम क्यों कर रहे हैं। तो मैं आप लोगों से कमेंट के ज़रिए पूछना चाहता हूँ कि आप लोगों को मुझ में क्या खास नज़र आता है और मेरे वीडियो से आपको क्या हेल्प मिलता है, क्या जानकारी मिलता है और मेरे वीडियो को और मुझे क्यों फॉलो कर रहे हैं, ये बातें आप कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए इसी आशा के साथ में आपका कमेंट का मुझे इंतजार रहेगा। मिलते हैं फिर से एक और न्यू ब्लॉग्स के साथ। अभी के लिए इतना ही, bye bye, best of luck, जय हिंद।